स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। अभ्यास गगन शक्ति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? एक, यह भारतीय वायुसेना द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र के संपूर्ण विस्तारित क्षेत्र पर अपने हवाई प्रभुत्व को प्रदर्शित करने के लिए आयोजित किया जाता है। दो, यह एक त्रैवार्षिक अभ्यास है। दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय वायुसेना सत्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस को जैसलमेर के निकट पोखरण के एयर टू ग्राउंड रेंज में अभ्यास वायु शक्ति दो हज़ार चौबीस का आयोजन करेगी। गगन शक्ति का संचालन भारतीय वायुसेना द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र के संपूर्ण विस्तारित क्षेत्र पर अपने हवाई प्रभुत्व को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है। अखिल भारतीय स्तर का अभ्यास गगन शक्ति पाँच वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने हाल ही में प्रभावी प्रदूषण नियंत्रण उपायों के लिए समन्वय समितियों का गठन किया है? A Rajasthan, B Uttar Pradesh, C Punjab, D Haryana. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी हरियाणा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में हरियाणा के मुख्य सचिव ने प्रभावी प्रदूषण नियंत्रण उपायों के लिए समन्वय समितियों का गठन किया। मुख्य सचिव ने रोहतक, पानीपत और करनाल जिलों में नालों में सीवेज जल छोड़ने पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने का भी आदेश दिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में उद्घाटन किए गए सैंतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले में भागीदार राष्ट्र के रूप में भाग लेगा? A Tanzania, B Ghana, C Kenya, D Namibia. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए तंजानिया। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला, मेले में लगभग पचास देश भाग लेंगे। इन देशों में Ethiopia, Ghana, Kenya, Namibia, Nigeria, Uganda, Zimbabwe, Mauritius, Myanmar, Nepal, रूस, श्रीलंका समेत अन्य शामिल हैं। शिल्प मेले में तंजानिया ने भागीदार राष्ट्र के रूप में भाग लिया। गुजरात थीम राज्य है जो क्षेत्र के विभिन्न कला रूपों और हस्तशिल्प के माध्यम से अपनी अनूठी संस्कृति तथा समृद्ध विरासत का प्रदर्शन कर रहा है। अगला प्रश्न है, मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के लिए पी एम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान किस वर्ष शुरू किया गया था? ए दो हज़ार उन्नीस, बी दो हज़ार बीस, सी दो हज़ार इक्कीस या डी दो हज़ार बाईस। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी दो हज़ार इक्कीस। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के लिए पी एम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च किया गया मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के लिए पी एम गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान बुनियादी ढांचा परियोजनाओं की समन्वित योजना और निष्पादन के उद्देश्य से एक पहल है।
इसका उद्देश्य लॉजिस्टिक लागत में कमी लाना है। गतिशक्ति एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो एकीकृत योजना और कार्यान्वयन के लिए रेलवे तथा रोडवेज सहित सोलह मंत्रालयों की विकास परियोजनाओं को एक साथ लाता है। लॉन्च होने पर गतिशक्ति योजना में वर्ष दो हज़ार उन्नीस में घोषित एक सौ दस लाख करोड़ रुपए की राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन शामिल हो गई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे ने पंचायती राज संस्थानों यानी पी आर आई को संवैधानिक दर्जा दिया। दो, पंचायतें तीन स्तरों पर कार्य करती हैं, ग्राम सभा, पंचायत समितियां और जिला परिषद। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पंचायती राज संस्थाएं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया और एक समान संरचना, चुनाव, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण तथा पी आर आई को निधि, कार्यों व पदाधिकारियों का हस्तांतरण किया। अतः कथन एक सही है। पंचायतें तीन स्तरों पर कार्य करती हैं, ग्राम सभा, गांव या छोटे गांव का समूह, पंचायत समितियां, ब्लॉक परिषद और जिला परिषद जिला। अतः कथन दो सही है। पंचायती राज मंत्रालय पंचायती राज और पंचायती राज संस्थाओं से संबंधित सभी मामलों को देखता है। इसे मई दो हज़ार चार में बनाया गया था। अगला प्रश्न है, भीमबेटका चित्रकला के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? ए, ये चित्र अधिकांश गुफाओं की दीवारों पर लाल और सफेद रंग से बने हैं। बी, ये गुफा चित्र सबसे पुराने, लगभग दस हजार वर्ष पुराने हैं। सी, इसमें गायन, नृत्य, शिकार तथा यहाँ रहने वाले लोगों की अन्य सामान्य गतिविधियों जैसे दृश्यों को दर्शाया गया है। डी, उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, उपर्युक्त सभी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भीमबेटका खोज। भीमबेटका रॉक शेल्टर की खोज वी एस वाकणकर द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। अवस्थिति, यह मध्य प्रदेश में होशंगाबाद और भोपाल के मध्य रायसेन जिले में स्थित है। यह विंध्य पर्वत की तलहटी में भोपाल से लगभग चालीस किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। पेंटिंग्स या चित्रकला। भीमबेटका के कुछ रॉक शेल्टर में प्रागैतिहासिक गुफा चित्र हैं और ये सबसे पुराने लगभग दस हजार वर्ष पुराने हैं, जो भारतीय मेसोलिथिक के अनुरूप हैं। ये चित्र अधिकांश गुफाओं की दीवारों पर लाल और सफेद रंग से बने हैं। रॉक कला के इस रूप में कई विषयों को शामिल किया गया था और इसमें गायन, नृत्य, शिकार तथा यहाँ रहने वाले लोगों की अन्य सामान्य गतिविधियों जैसे दृश्यों को दर्शाया गया था। भीमबेटका की सबसे पुरानी गुफा पेंटिंग लगभग बारह हजार वर्ष पहले की मानी जाती है। अगला प्रश्न है, सिंथन टॉप दर्रा निम्नलिखित में से कहाँ अवस्थित है? A Uttarakhand, B Ladakh, C Jammu Kashmir या डी सिक्किम। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी जम्मू कश्मीर। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। जम्मू कश्मीर में ऑफ बीट पर्यटन गंतव्य को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पहली बार सिंथन टॉप का मार्ग फरवरी दो हज़ार तेईस में खोल दिया गया है। सिंथन टॉप एक ऊंचा पहाड़ी दर्रा है जो अनंतनाग जिले में ब्रेंग घाटी तथा जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ के बीच स्थित है। यह कश्मीर को चिनाब घाटी से जोड़ता है। जम्मू कश्मीर एक केंद्रशासित प्रदेश है जो देश के उत्तरी भाग में स्थित है एवं वैश्विक पर्यटन के प्रमुख स्थलों में से एक है। पारंपरिक मनोरंजन पर्यटन के अतिरिक्त एडवेंचर, तीर्थयात्रा, आध्यात्मिक व स्वास्थ्य पर्यटन की यहाँ व्यापक संभावनाएं मौजूद हैं। प्राकृतिक मनोरम सुंदरता और सुरम्य स्थानों ने इसे विश्व भर के पर्यटकों के लिए एक पसंदीदा स्थान बना दिया है। जम्मू यहाँ के मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है, जबकि कश्मीर घाटी अपनी झीलों और उद्यानों हेतु मानी जाती है। अन्य कुछ प्रसिद्ध स्थलों में श्रीनगर, पहलगाम, जम्मू, सनासर, जांस्कर, गुलमर्ग, सोनमर्ग, पटनी टॉप, कटरा या वैष्णो देवी, कारगिल, नुब्रा घाटी शामिल हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सिंधु घाटी सभ्यता काल में तांबे के लिए प्रसिद्ध था? A Rajasthan, B Punjab, C Uttar Pradesh, D Haryana. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए राजस्थान। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सिंधु घाटी सभ्यता काल में राजस्थान का खेतड़ी क्षेत्र तांबे के लिए प्रसिद्ध था। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में भारत का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता से प्रारंभ होता है, जिसे हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। यह सभ्यता लगभग पच्चीस सौ ईसा पूर्व दक्षिण एशिया के पश्चिमी भाग में फैली हुई थी, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान तथा पश्चिमी भारत के नाम से जाना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया, भारत और चीन की चार सबसे बड़ी प्राचीन नगरीय सभ्यताओं से भी अधिक उन्नत थी। उन्नीस सौ बीस में भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा किए गए सिंधु घाटी के उत्खनन से प्राप्त अवशेषों से हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो जैसे दो प्राचीन नगरों की खोज हुई। अगला प्रश्न है, अभिलेखों के अध्ययन के लिए शब्द है। A epigraphy, B numismatics, C stratigraphy, D इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए एपिग्राफी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अभिलेखों के अध्ययन को एपिग्राफी या पुरालेख शास्त्र कहा जाता है। सिक्कों और पदकों के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक्स, मुद्रा शास्त्रीय कला या मुद्रा शास्त्र के नाम से जाना जाता है। स्ट्रेटिग्राफी भूविज्ञान की एक शाखा है जिसमें चट्टान की परतों का अध्ययन किया जाता है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित में से किसके विवरण के आधार पर दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू ने प्राच्य निरंकुशता का विचार विकसित किया?
A Syed Ali Reis, B Peter Mundy, C Francois Bernier, D Marco Polo. इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।